मेष राशि वालों का आज दिन बहुत स्ट्रेसफुल है, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और बहुत सारा वर्कलोड है आज आपके ऊपर, इसलिए आप आज थोड़ा सा टेंस फील कर सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत बैलेंस्ड है। आज आप दिल से बहुत काम, कूल और पेशेंट रहेंगे और हर एक काम को बहुत बैलेंस्ड तरीके से करेंगे। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा हार्ड वर्किंग है, मगर आप जितना काम करेंगे उससे दुगनी प्रॉफिट होगी। कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ नई न्यूज लेकर के आया है, कुछ नए अचीवमेंट्स लेकर के आया है, कुछ नई उम्मीदें लेकर के आया है। आज बहुत सारी पुरानी चीजों को छोड़ करके आप किसी नए डायरेक्शन में बढ़ने के लिए तैयार हैं। सिंह राशि वालों के लिए आज बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल डे है। आज आपको कहीं से कोई गुड न्यूज आ सकती है, या तो मेल के थ्रू, या तो फोन के थ्रू, या तो लेटर के थ्रू, लेकिन कोई ना कोई गुड न्यूज आपको आज जरूर मिलेगी। कन्या राशि वालों के लिए आज बहुत अच्छा दिन है, क्योंकि आज आप किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आ सकते हैं जो बहुत इन्फ्लुएंशियल है, जो पॉलिटिकली बहुत स्ट्रांग है, जो सोशली बहुत अच्छी पोजीशन रखता है और उसकी वजह से आपको फ्यूचर में जाकर बहुत सारी चीजों के लिए बेनिफिट होगा। तुला राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज, आज के दिन आप बहुत सारी चीजों के लिए सोशली बहुत पॉपुलर होंगे, बहुत सारे लोगों से, नए लोगों से आप जुड़ेंगे। हो सकता है आज आपका सोशल नेटवर्क बहुत अच्छा बने। वृश्चिक राशि वाले आज ओवर कॉन्फिडेंट है, बहुत सारी सक्सेस हाथ में लग गई है, जिसकी वजह से आप गुरूर में चूर हैं। जरा अपने आप को संभालिएगा, क्योंकि अगले ही कदम पे आप खाई में गिर सकते हैं। थोड़ा सा संभाल के चलिए और थोड़ा सा बैलेंस्ड रहिए। धनु राशि वालों के लिए आज का दिन थोड़ा सा टफ है। कोई आपके खिलाफ षड्यंत्र रचने की कोशिश कर रहा है, आपको let down करने की कोशिश कर रहा है। अपने गोल्स और अपने अचीवमेंट्स के बारे में ज्यादा प्रोपोगंडा मत करिए। मकर राशि वाले आज बहुत ज्यादा एक्सपांशन और ग्रोथ के मूड में हैं। आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आप क्या नया करें, क्या ग्रो, किस तरह से ग्रो करें और क्या करना चाहिए जिससे कि आपको फ्यूचर में जाकर के दुगना तिगना प्रॉफिट मिले। इस प्लानिंग में और इस उधेड़ बुन में आज आप लगे हुए हैं। कुंभ राशि वाले आज बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं। हो सकता है आज का दिन आपका थोड़ा हेक्टिक हो, भागा दौड़ी वाला हो और सुबह से शाम तक आप थोड़ा भागा दौड़ी में ही लगे रहें, मगर जो भी काम आज आप करना चाहेंगे आप हर एक काम में बहुत सक्सेसफुल होंगे। मीन राशि वालों को आज प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई गुड न्यूज मिल सकती है। हो सकता है कोई एंसेस्टर्स प्रॉपर्टी आपको मिल जाए या कोई प्रॉपर्टी जिसमें कोई प्रकार की फाइट चल रही थी, कानूनी लड़ाई चल रही थी, वो प्रॉपर्टी में आपके फेवर में डिसीजन आए, या हो सकता है कि आप कोई नई प्रॉपर्टी खरीदे। इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप मेरे कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। Thank you.